Hello hello and welcome back to safety skill channel. दोस्तों स्वागत है आपका इस न्यू वीडियो में। तो दोस्तों सबसे पहले मैं ये क्लियर कर दूं कि आज जो हम लोग टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं टॉपिक ये बहुत डिफरेंट टॉपिक है जिसको हम लोग ergonomics के नाम से जानते हैं। ये industrial safety का पार्ट नहीं है, इस ये टॉपिक जो है industrial safety में नहीं आता है, ये ऑक्यूपेशनल हेल्थ safety का पार्ट है। बट इसके साथ ये भी बता दूं कि industrial safety में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, इसलिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है जो भी Safety के फील्ड में काम कर रहे हैं या काम करना चाहते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं टेबल ऑफ कंटेंट से। इसमें हम लोग टोटल छः कंटेंट्स देखेंगे। पहला है introduction of ergonomics, second why ergonomics is important, third what is ergonomics, fourth ergonomic control methods, fifth PP for ergonomic hazards, sixth some examples. Okay, तो चलिए वन बाय वन हम लोग इस वीडियो में देख लेते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि जो ला, जो लास्ट वीडियो है वो Factories Act ninety nineteen forty eight के ऊपर बनाया गया था, जिसमें MCQ से रिलेटेड क्वेश्चन को ऐड किया गया था, जो कि बहुत ही ईजी और इंपॉर्टेंट है। I hope आपने वो वीडियो देखा होगा। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा तो इस वीडियो के बाद आप उस वीडियो को ज़रूर देख सकते हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। ओके, सो अगर आप इस चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं और पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को क्लिक करके ऑल पर क्लिक करें। तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम लोग कुछ अर्गोनॉमिक की हिस्ट्री यानी इंट्रोडक्शन जान लेते हैं। तो सो अर्गोनॉमिक एक ग्रीक वर्ड है। ओके, अर्गोनॉमिक एक ग्रीक वर्ड है जो एक पॉलिश स्कॉलर ने सबसे पहले निकाला था, ठीक है। और उस स्कॉलर का नाम है वोजिसिएक जस्त्रजेबोस्की, बहुत ही डिफिकल्ट नाम है, जो कि 1857 में आया था सबसे पहले, ठीक है। सो इसे लोग कब जानने लगे? जब उनका जो एक पॉलिश बुक है वो रीप्रिंट हुआ 140 साल बाद 1997 में। जब इंग्लिश ट्रांसलेशन में उनका बुक आया तब इस वर्ड को लोग जानने लगे। अब आगे Egypt, Greek and Roman period में काम से होने वाले हेल्थ प्रॉब्लम्स ऑफन रिपोर्ट होने लगे, ठीक है। क्यों ergonomics स्टार्ट हुआ? क्योंकि Egypt, Greek and Roman periods में काम से होने वाले हेल्थ प्रॉब्लम ऑफन रिपोर्ट होने लगे। सबसे पहले एक इटालियन फिजिशियन ने वर्किंग कंडीशंस एंड पैथोलॉजी के संबंध को सिस्टमाइज किया ऑक्यूपेशनल हेल्थ के पर्सपेक्टिव से, ठीक है। सो, इस बुक में न केवल उन्होंने अस्थमा या ट्यूबरक्लोसिस जैसे बीमारी को इंक्लूड किया जो कि माइनिंग में फाइन पार्ट के पार्टिकल्स से होते हैं, इसके अलावा उन्होंने कुछ ऑकवर्ड जेस्चर पोस्चर से होने वाले बीमारियों को भी इस बुक में इंक्लूड किया, ठीक है, जो कि रेगुलर काम करने वाले जो वर्क फोर्स हैं, लेबर हैं, उनके बॉडी में उस तरह का पेन रहता था और उस उन सारे रीजंस को, बॉडी पेन्स को उन्होंने इस बुक में इंक्लूड किया। ओके, सो 18वीं शताब्दी में जब औद्योगिक क्रांति शुरू हुआ और लेबर एंड हेल्थ के बीच में संबंध में सफाई मांगने लगे, तब ergonomics बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गया था। सो इन 1919 1919 में फिर एक बुक छपी जिसका नाम था the science of labour and its organisation by a Polish scientist. ये भी एक पॉलिश साइंटिस्ट थे और ये बुक किसमें छपी थी? इंग्लिश लैंग्वेज में, जिसमें इस इशू को अच्छे से डिस्कस किया गया था। ठीक है, इसके बाद 1921 में ergonomics रिसर्च के लिए सबसे पहला इंस्टीट्यूट इस्टेब्लिश किया गया। इसके बाद 1959 में पूरे वर्ल्ड में द इंटरनेशनल ergonomics एसोसिएशन, जो कि शॉर्ट में IEA की स्थापना की गई। ठीक है, धीरे धीरे पूरे वर्ल्ड में IEA की स्थापना होने लगी और अभी ergonomics वाइडली जाना जाता है। किसी भी workplace से रिलेटेड की बात हम लोग जब करते हैं, वहाँ की ऑक्यूपेशनल हेल्थ की बात करते हैं तो ergonomics वर्ड जरूर आता है। कई बार आपने सामान खरीदे होंगे तो देखिएगा उसमें वर्ड लिखा जाता है अर्गोनॉमिकली। ओके, सो ये वर्ड वहाँ भी यूज़ किया जाता है। तो चलिए अब हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं। वाई ergonomics is important, सबसे पहले जानते हैं हम लोग कि इतना इंपॉर्टेंट क्यों है ये। सो, इसके सो इसके लिए हमें क्या जाना होगा, अवॉइडेबल इंजरीज। कुछ इंजरीज ऐसे होते हैं जिसे हम अवॉइड कर सकते हैं, तो वो कौन-कौन से हैं? एक है एक्यूट इंजरीज और दूसरा chronic injuries. So acute injuries में क्या आते हैं? एक्यूट इंजरी किसे कहते हैं? ये होता है इमीडिएटली, ये इमीडिएटली होता है, मीन्स जैसे आप चेयर में बैठे और अचानक गिर गए तो क्या होगा, कमर में दर्द होगा। कब होगा? नेक्स्ट डे होगा, सेम डे नहीं होता है। सेकंड, कैन बिकम क्रॉनिक, ये दर्द जो है हो सकता है धीरे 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 ये क्रॉनिक हो जाए, मीन्स पुराना हो जाए, वो कभी छूटे ही नहीं। और इसमें क्या हो सकता है, री इंजरी में पॉसिबल, फिर से आपको वो चोट लग सकती है। तो इसे क्या कहते हैं, एक्यूट इंजरीज। अब क्रॉनिक इंजरी किसे कहते हैं? Happens over a time period. ठीक है, अगर आप किसी माइनिंग एरिया में काम कर रहे हैं और लगातार डस्ट ले रहे हैं तो आपको तुरंत उसका असर नहीं पता चलेगा, बट पंद्रह साल बीस साल बाद आपको उसका असर जरूर पता चलेगा। तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, क्रॉनिक इंजरीज। डेवलप्स ग्रेजुअली, और ये ग्रेजुअली डेवलप करता है, पता चलेगा काफ़ी सालों बाद, और जब डेवलप करेगा तो बहुत ही फास्ट। ठीक है, पेन और symptoms lasting more than a month, इससे होने वाले जो पेन है, जो लक्षण है, कई महीनों तक लास्ट कर सकता है। ठीक है, so most commonly affected body parts, इससे कौन-कौन से बॉडी पार्ट, पार्ट अफेक्ट होते हैं, जैसे neck, back, knees, ankles and feet, hands, wrist and fingers, arms, elbow and shoulder. ऐसे पार्ट्स जो मसल्स, नर्व्स और ब्लड सर्कुलेशन से जुड़े हुए हैं उसको अफेक्ट करता है ये ergonomics. ठीक है, अब आपसे कोई पूछता है कि ergonomics में सबसे ज़्यादा रिस्क फैक्टर क्या है, इशू क्या है, क्यों इतना इंपॉर्टेंस दिया जा रहा है? सो, उसका आंसर है कि इसमें फिजिकल रिस्क है और साइकोलॉजिकल रिस्क है। ओके, बोथ रिस्क है इसमें। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। इसमें एक कॉन्सेप्ट आता है डब्ल्यू एम एस डी। ये कॉन्सेप्ट जानना बहुत ज़रूरी होता है जब हम लोग ergonomics डिस्कस करते हैं। ठीक है, so work related musculoskeletal disorders, जिसे हम लोग डब्ल्यू एम एस डी कहते हैं, are M S D S that are caused और made worse by work methods and environment.
ये जो एमएसडी होते हैं किसकी वजह से होते हैं? वर्स बाई वर्क मेथड्स, काम करने के तौर तरीके और उसका जो माहौल है उसकी वजह से होता है। They occur when the physical capability of the worker do not match the physical requirements of the job. अब इसको हम एक, एक एग्जाम्पल में समझते हैं कि ये लाइन क्या बोल रही है। They occur when the physical capability of the worker do not match the physical requirements of the job. अब मान लीजिए कोई एक फीमेल है जो चार फीट की है, अब कोई मेल है जो छः फीट का है, दोनों को अगर एक ही टेबल दिया जाए जो कि तीन फीट का है, तो क्या दोनों उस टेबल पे आराम से काम कर सकते हैं? सो, आप भी समझ सकते हैं ये प्रैक्टिकली दोनों में, दोनों में से किसी एक को ज़रूर पेनफुल होगा। हो सकता है जो चार फीट की फीमेल है वो इजीली काम कर सके, बट जो छः फीट का इंसान है उसे एक दिन, दो दिन, चार दिन बाद उसके जो बैक है उसमें पेन होने लगेगा, उसके कमर में पेन होने लगेगा। ठीक है, तो इसी कंडीशन को, इसी सिचुएशन को हम लोग क्या कहते हैं कि ये जो सिचुएशन है वो मैच नहीं कर रहा वर्क वर्कर से। ओके, अब हम लोग आगे देखते हैं। एमएसडी इंक्लूड्स, एमएसडी में क्या क्या हो सकता है? Sprains, strains, inflammation, degeneration, tears, pinched nerves और blood vessels, bone splintering and stress fractures. Okay, actually ये जो पार्ट है ये एक मेडिकल पार्ट से रिलेटेड है। ठीक है, इसका जो, जो एम बी बी एस वगैरह पढ़े होते हैं वही ये सब ट्रेनिंग कराते हैं, ये ट्रेनिंग वही लोग कंडक्ट करते हैं। ठीक है, इसलिए इसमें अधिकतर टर्म्स जो आपको मिलेगा वो मेडिकल से रिलेटेड मिलेगा। ठीक है, अब एमएसडी में साइन क्या क्या होते हैं, मीन्स उसके लक्षण क्या क्या होते हैं, जैसे pain, swelling, redness, cramping, deformity, discomfort, loss of colour, loss of balance, loss of function, decreased range of motion. Okay, decrease range range of motion means आपका बॉडी एक लिमिटेड एरिया तक ही मूव करता है। ठीक है, जब आपके गर्दन में चोट लगता है तो कैसे होता है, बहुत ही लिमिटेड एरिया में आप मूव कर पाते हैं, नहीं तो नहीं कर पाते हैं। ठीक है, यहाँ पे फिगर्स दिया हुआ है कि कैसे आपको एक ज़मीन से मैनुअली किसी भी वजन को उठाना है, उसका सही जेस्चर पोस्चर क्या है वो इस फोटो में बताया गया है, जिसे आप डिटेल में देख सकते हैं। आगे हम लोग बढ़ते हैं कि what is ergonomics. I hope कि अभी तक आप कुछ तो ergonomics के बारे में समझ पाए होंगे। तो चलिए इस स्लाइड में हम लोग ergonomics टर्म को पूरा क्लियर करते हैं। The term ergonomics originally comes from Greek words which means, इसमें ergonomics को जब हम लोग दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, अर्गो एंड नोमोस। अर्गो का मतलब होता है वर्क एंड नोमोस का मतलब होता है law. So ergonomics is known as law of work. ठीक है, इन अदर वर्ड्स, अब चलिए हम लोग अदर वर्ड्स में कैसे जानते हैं इसे, making work place user friendly. Work place को इस तरीके से बनाना है जो कि वहाँ पे काम करने वाले उसके लिए बहुत ही सुविधाजनक हो, और fitting the job to the worker, ऐसे जॉब बनाए जो वर्कर के लिए फिट हो जाए। ठीक है, अब इस फोटो में आप देखिएगा, फोटो में दिखाया गया है जहाँ पे एक लड़का कंप्यूटर पे काम कर रहा है। ठीक है, कोई एम्प्लॉय ऐसे ही मान लीजिए कंप्यूटर में बैठकर काम कर रहा है, तो वहाँ पे क्या-क्या ऐसे फैक्टर्स हैं जो उसे अफेक्ट कर सकता है। पहला टेम्परेचर, दूसरा ह्यूमिडिटी, तीसरा एयर क्वालिटी, चौथा इल्यूमिनेशन एंड ग्लेयर, पांचवा noise and sixth colour. I hope आप ये बहुत ही अच्छे से रिलेट कर पा रहे होंगे। ये पांच ही चीज़ें हैं जो किसी भी एम्प्लॉय को उसके वर्क प्लेस पे डायरेक्टली इम्पैक्ट करता है। ओके, इसलिए ergonomics इतना इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, आपको इसमें ज़्यादा प्रैक्टिकली समझने की ज़रूरत है। ठीक है, अब हम लोग आगे देखते हैं। अगर आपसे कोई वन लाइनर डेफिनेशन पूछे ergonomics का तो आप क्या बोलेंगे? Ergonomics is a science and practice of designing jobs and work place to match the capabilities and limitations of the human body. Okay, चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। Ergonomics कंट्रोल मेथड्स, कैसे हम लोग ergonomics को कंट्रोल कर सकते हैं, उसके लिए क्या-क्या उपाय कर सकते हैं। पहला, establish ergonomic program, ergonomics program हम लोग बना सकते हैं। दूसरा, अर्गोनॉमिक ट्रेनिंग सेशन कंडक्ट कर सकते हैं। तीसरा, फीडबैक फ्रॉम ऑल लेवल, हर लेवल के लोगों से फीडबैक ले सकते हैं। चौथा, conduct job hazard analysis. Fifth, early recognition and reporting of potential MSDS. जितना जल्दी रिपोर्ट होगा उतना जल्दी अच्छा होता है। ओके, सो हम रिपोर्ट किसे करेंगे? जो भी वहाँ पे ऑक्यूपेशनल हेल्थ ऑफिसर होंगे उसे हम लोग वहाँ पे रिपोर्ट कर सकते हैं। ठीक है, अब break the injury cycle. Injury कैसे होता है? सबसे पहले क्या होगा? फैटिग, उसके बाद क्या होगा? डिस्कम्फर्ट, उसके बाद पेन, उसके बाद इंजरी एंड लास्ट डिसेबिलिटी। ठीक है, तो ये जो साइकिल है इसे हमें क्या करना है? ब्रेक करना है। ये हम कैसे कर सकते हैं? Ergonomics के जो कंट्रोल मेथड्स हैं इसको फॉलो करके। ठीक है, यहाँ पे फोटो में आप देख सकते हैं एग्जांपल, डिफरेंट हाइट्स के लोग एक ही टेबल पर काम कर रहे हैं, इसे ही कहते हैं अर्गोनॉमिकल workplace. ओके, नेक्स्ट, ऐसे कौन-कौन से पीपीई हैं जो हम लोग ergonomics hazards को दूर करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, examples of some PPEs, first knee pads, second elbow pads, third lifting straps, fourth lifting braces, fifth thermal gloves, sixth gripping gloves, seventh vibration gloves, eighth shoulder harness. कुछ पिक्चर्स भी यहाँ दिए हुए हैं, आप उसे रिलेट कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने FACEBOOK और INSTAGRAM के Safety SKILL पेज को फॉलो नहीं किया है तो तुरंत फॉलो बटन दबाएँ ताकि Safety से रिलेटेड कोई भी अपडेट्स आपसे ना छूटे। ओके, वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें ताकि उन तक भी ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। ओके, सो चलिए हम लोग यहाँ पर दो एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। ठीक है, physical ergonomic hazards and solution, क्या हजार्ड है और उसके क्या सॉल्यूशन है। तो सबसे पहला जो लेफ्ट, लेफ्ट साइड में फिगर है उसमें देखिएगा, reaching above the head shoulder. कई बार होता है हम अपने जो शोल्डर है, हेड है, उससे ऊपर काम करते हैं। ठीक है, working with hands above head for more than two hours per day, it is a hazard. ठीक है, अगर आप दो घंटे से ज़्यादा इस तरीके से करते हैं तो ये हजार्ड है। तो इसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, उसी के बगल में एक ब्लैक एंड वाइट फोटो है, उसमें दिखाया गया है कि आप मैक्सिमम डिस्टेंस कवर करें अपने हेड से, ठीक है, और आपको दो घंटे से कम काम करने हैं। ठीक है, लगातार काम नहीं करना है, दो घंटे से काम करना है, फिर उसके बाद थोड़ा रेस्ट लेना है, थोड़ा हल्का हो जाना है, फ्रेश हो जाना है, उसके बाद फिर से उस काम को करना है। ठीक है, सेकंड हजार्ड क्या है? रिपीटेटिव मोशन। रिपीटेटिव मोशन से बहुत सारे काम होते हैं। ऑफिस में देखा अपना एक बंदा सेम काम कंटिन्यू कर रहा है, ठीक है, उसको रिपीटेटिव मोशन कहते हैं, ठीक है। Intense keying for more than four hours per day, ये क्या है? एक हजार्ड है। अगर आप बहुत ज़्यादा कीबोर्ड्स का यूज़ करते हैं लगातार चार घंटे से ज़्यादा, ये नहीं करना है, आपको चार घंटे से कम यूज़ करना है, ठीक है। और आप लगातार कंप्यूटर के सामने बैठे हुए हैं तो भी ये आपके बॉडी के लिए सही नहीं है। आपको थोड़ा उठकर वहाँ पे थोड़ा बॉडी को स्ट्रेच कर लेना, फ्रेश कर लेना, पानी पी लेना, वहाँ से हट जाना, ठीक है, ये आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। ओके, सो लास्टली अगर हम कहें कि ergonomics किसे कहते हैं, तो ये डायरेक्टली आपके जेस्चर, पोस्चर और ह्यूमन एरर से जुड़ा हुआ है। हम लोग जो गलत तरीके से काम करते हैं, जैसे कितने एंगल में हमें झुकना है, कितने डिस्टेंस से हमें किसी काम को करना है, कितने देर तक करना है, किस पोजीशन में करना है, ये सारा जो साइंस है, सिस्टम है, प्रिंसिपल है, ये ergonomics में आता है। ओके, आई होप आपका ergonomics का जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो गया होगा। और मुझे नहीं लगता है कि ergonomics से रिलेटेड कुछ और भी इस वीडियो में ऐड करने की ज़रूरत है। मैंने मोस्ट ऑफ द टॉपिक्स इस वीडियो में ऐड कर दिया है। एग्जाम्पल्स बहुत सारे हैं जो इस वीडियो में अगर मैं ऐड करूँगा तो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए मैंने ऐड नहीं किया है। मैंने दो ही एग्जाम्पल्स ऐड किए हैं। अगर आपको इसके अलावा कोई भी डाउट है तो आप उसे कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं उसका आंसर करने का कोशिश करूँगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय सुरक्षा, जय हिंद।